हलो दोस्तों आज तारीक है 14 सितंबर यानि आज है हिंदी दिवस आप सभी को हिंदी दिवस की हारदिक शुप काम नाएं आज की लेटिस न्यूज अप्डेट्स में हम जानेंगे कोलकता में ममता बेनरजी सरकार के खिलाव भाजपा का नबनना चलो मार्च हुआ हिंसक टार्टा ग्रूप अप पैकेजड वाटर कंपनी बिसलरी इंटरनेशनल में ले सकता है हिस्सेदारी ट्विटर पर विराट को हुली के हुए 5 करूर फॉलोवर्स 16 सितंबर को नहीं 23 सितंबर को सेलिब्रेट होगा नेशनल सिनिमा दे और ऐसी तमाम बड़ी खबरों पर डालेंगे निज़र तो चलिए फटा-फट शुरुआत करते हैं आज की रूचक तत्य के सार्ट भारत के दक्षडी राजियों की महिलाओं में मोटापा तेजी से बढ़ रहा है इसके लिए हैदराबाद की काउंसिल ओफ सोशल डेवलेप्मेंट में एक स्टडी की है रिसर्चर्स का कहना है कि तमिलनाडू में सबसे ज़्यादा महिलाएं मोटापे का शिकार हैं वहीं तेलंगाना में सबसे कम और ते मो महिलाओं में मोटापा 9.5 प्रतिशत बढ़ा है इस्टडी के मुताबिक राष्ट्री अस्तर पर सबसे ज़्यादा 31.2 प्रतिशत क्रिश्चन महिलाएं मोटापे से ग्रस्त हैं प्री शोताओं विस्तार से समाचार सुनाने से पहले एक बहुत जरूरी बात जैसा कि कल मैं आपसे बताया था कि यह खबरी अब पर मेरा आखरी महिना है और आपसे राय मागी थी कि हम किस नए प्लैटफॉर्म पर जा सकते हैं अधिकतर लोगों ने यूट्यूब को एक सही विकल्प बताया है और मुझे भी यह अन्य विकल्पों से बहतर इसलिए लगता है क्योंक कि सबसे बड़ी बात हम सब यूट्यूब से भली भाती परचित हैं किसी को कोई नया एप इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है दूसरा यूट्यूब पर हम सब अपनी एक स्ट्रॉंग कम्यूनिटी बना सकते हैं और आसानी से एक दूसरे से कमेंट्स, लाइफ सेशन्स व ही हमारे लिए सबसे अच्छा विकल्प है और खास बात ये भी है कि काफी पहले मैंने आज का अकबार नाम से एक यूट्यूब चैनल बनाया भी था जिसे अब मैं रिवाइब कर रहा हूँ और पिछले चार दिनों से इस पर भी आज का अकबार पब्लिश कर रहा हूँ इ इस पूरे महिने मैं आज का अकबार खबरी एप और यूट्यूब चैनल दोनों जगां पब्लिश करूँगा लेकिन एक अक्टूबर से आप अपना पसंदीदा न्यूज शो सिर्फ यूट्यूब पर ही सुन पहेंगे अब सुनते हैं देश दुनिया राजनीती की सभी ब पूई पूलिस की गाड़ी फूंग दी गई जमकर पत्थरबाजी भीगी गई पूलिस को हालात समालने के लिए लाठी चार्ज आसू गैस के गोले और वाटर कैनन का सहारा लेना पड़ा इस दोरान कुलकता से भाजपा पारशद मीना पुरोहित का सिर्फ अड़ गया जि गिरासत में ले जाने के दोरान शुबेंदू अधिकारी का एक बयान सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है जिसमें वे एक महिला पुलिस आफिसर से कह रहे हैं डोंट टच माई बॉड़ी आयम मेल देश में कोरोना के मामली लगातार घट रहे हैं कलचारी आक्टों के अधिक्टर भरती प्रक्रिया में अनिमित्ताओं को लेकर सीबियाई ने मंगलवार को जम्मू कश्मीर एसेसबी के पूर्व अध्यक्ष खालित जहांगीर के ठेकानों सहीत 33 जगों पर छापे मारे जम्मू कश्मीर सर्विस सेलेक्शन बोर्ड के एक्जाम कंट्रोलर दर्शन शुरू हो जाएगा हैवरबाद की होटिल में सुमवार रात तस बजी आग लग गई हाथसे में आठ लोगों की मौत हो गई पीम मोदी ने हाथसे पर दुख चताया है उन्होंने हाथसे में मरने वालों को दूदू लाक और घायलों को पचास-पचास हजार रोपे देने की खोशना की है बताय जा रहा है कि यहाँ एक E-Scooter Recharge Unit थी जिसके चलते आग लगी भोपाल में नरसरी में पढ़ने वाली साठे तीन साल की बच्ची से दुशकर्म का संसनी खेज मामला सामने आया है बस ड्राइवर पर रेप का आरूप लगा है उस पर दुशकर्म और पॉक्सो एक्ट के तहत मामला दर्च कर लिया गया है केन सरकार ने कैंसर के इलाज में इस्तमाल होने वाली चार दवाओं समेत 34 नई मेडिसिन को आवश्यक सूची यानि National List of Essential Medicine NLEM में जोड़ दिया है NLEM में उन दवाओं को शामिल किया जाता है जो जादा से जादा लोगों के काम में आती है इन दवाओं का अधिक्तम दाम सरकार कंट्रोल में रखती है हाला कि 26 दवाओं को इस लिस्ट से कल निकाला भी गया है गरीब सवर्णों को आर्थिक आरक्षड देने के लिए समविधान में किये गए एक सो तीनवे संशुधन के खिलाप दायर याजकाओं पर सुप्रीम कोर्ट में मंगलवार को सुनवाई हुई सुनवाई के दोरान अधालत ने पुछा विशेश भर्ग को आरक्षड से बाहर क्यों करें केके वेड़ो गोपाल के पद खाली करने के बाद सीनियर एड़ोकेट मुकुल रोहतगी को भारत का चौदहमा अटॉर्णी जनरल यानी एजी नियुक्त किया जाएगा इससे पहले वे जून 2014 से जून 2017 के बीच एजी रह चुके हैं आम आदमी पार्टी सरकार में पंजाब के वित्तमंत्री हरपाल सिंग चीमा ने भाजपा पर आपके दस विधायकों को खरीदने के प्रयास के आरूप लगाए हैं का कि उनके पास इसकी और्डियो रिकॉर्डिंग भी है उजबेकिस्तान में 15 से 16 सितंबर को होने वाले शांगाई सहयोग संगठन के सालाना शेकर सम्मेलन के तीन दिन पहले मंगलवार को भारत चीन सीमा से अच्छी खबर आई है पूर्वी लद्दा के तनाओं वाले गोगरा होट स्प्रिंग 15 शेदर से भारत और चीन की सिनाए पूरी तरह से अब हट गई है विहार के बेगु सराय जिले में हाईवे पर बाइक सवार दो बदमाशों ने लगभग 30 किलोमेटर तक पिस्टल से ताबर तोर फाइरिंग की इन साइको किलर्स ने जो मिला उसे शूट किया हमले में एक विक्ति की मौत हो गई जबकी 9 लोग खायल हैं बदमाश अभी भी फरार हैं सुप्रीम कोट ने सोंवार को केन सरकार को पाकिस्तान की जासूसी करने वाले भारती को 10 लाक रुपे मुआफ़ा देने का आदेश दिया महमूद अनसारी नाम के शक्स का दावा था कि उसे सीक्रेट मिशन पर पाकिस्तान भेजा गया था लेकिन वहाँ पकड़े जाने के बाद उसे 14 साल तक जेल में रखा गया आन प्रदेश के श्रीका कुलम जिले में मंगलवार को भारी भारिश हुई इससे राजमार्ग और आवासी कालोनिया जलमगन हो गए इधर MP में भी भारी भारिश हुई नर्मना नली पर बने बान के गेट खोलने पड़े रास्थान में भी भारी भारिश के कारड़ 10 जिल मारानी को शद्धानली देने के लिए रास्ते में हजारों लोग की भीड एकत्र है कैनड़ा की उन्टोरियों में गुलिबारी की दो घटनाएं सामने आई हैं इसमें दो लोग की मौत हो गई तीन लोग घायल है आरोपी को गिरफतार कर लिया गया है पाकिस्तान में बाड संखिकों के साथ फ्लड रिलीफ कैंपों में हो रहे भेद भाव को उजागर किया था अब सुनते हैं बिजनस वर्ल्ड की लेटिस न्यूज वेदान्ता ग्रूप और फॉक्सकॉन साथ मिलकर सेमी कंड़क्टर प्रोडक्शन के लिए गुजरात में प्लांट लगाएंगे इसके लिए गुजरात सरकार के साथ दो मेमोरेंडम आफ अंडरस्टैनिंग यानि MOU साइन किये हैं इस प्रोजेक्ट के लिए दोनों कंपनी एक लाग चववन हजार करोड रुपे का इन्वेस्टमेंट करेंगी करसेंसेक्स 455 अंग की तेजी के साथ 6571 पर बंद हुआ न 676 रुपे प्रती 10 ग्राम पर बंद हुआ चान्दी की बात करें तो ये कल 27270 रुपे प्रती किलो ग्राम पर पहुँच गई कल रुपया डॉलर के मुकाबले 36 पैसे मजबूत होकर 89 रुपे 17 पैसे पर पहुँच गया Finance Minister निर्मला सितरमर ने भारती कंपनियों की तुलना भगवान हनुमान से की है निर्मला सितरमर ने मंगलवार को Hero Mind Mind Summit में कहा की भारती कंपनियों को हनुमान जी की तरह अपनी क्षमता और ताकत पर विश्वास नहीं है उन्होंने बारती कंपनियों से सवाल किया कि जब अन्य देश भारत में विश्वास दिखा रहे हैं तो फिर उन्हें मैनेफेक्चरिंग सेक्टर में इन्वेस्ट करने से क्या रोक रहा है ट्विटर के शेर होल्डर्स ने मंगलवार को कंपनी को इलोन मस्क को बेचने की मनजूरी दे दी या डील 44 बिलियन डॉलर की है अलाके दिक्कत यह है कि अब मस्क इससे पीछे हट रहे हैं और ट्विटर चाहता है कि मस्क डील पूरी करें टाडा ग्रूप अब पैकेस्ट वार्टर सेग्मेंट में अपनी दखल बनाना चाहती है इसलिए ग्रूप ने विजलरी इंटरनेशनल में हिस्सदारी लेने के लिए बातचीत शुरू कर दी है भारती बोतल बंद पानी का मार्केट करीब 19,000 करोड रोपेका है अब सुनत पूलकर को पौने 4 करोड यूजर फॉलो करते हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो विश्व में पहले अस्थान पर हैं उन्हें 10 करोड यूजर्स ट्विटर पर फॉलो करते हैं कानपूर के ग्रीन पार्क में श्रीलंका लिजंस ने इंग्लैंड को 7 विकेट से हरा दिया श्री पांडे ने इंटरनेशनल और डोमेस्टिक क्रिकेट से सन्यास ले लिया है हलाकि वे रोड सेफटी जैसे इंटरनेशनल लीग में खेलते रहेंगे टीम इंडिया को भारत में 20 सितंबर से आस्ट्रेलिया के खिलाब टीम T20 मैच की सिरीज खेलनी है इस सिरीज के लिए आस्ट्रेलियाई टीम भारती महाल में ढलने के लिए आज बुद्वार को भारत पहुचेगी और प्रैक्टिस शुरू करेगी स्टार रेसलर विनेश वोगाट वर्ल रेसलिंग चैंपेंशिप के क्वालिफिकेशन राउंड में हार गए बेलग्रेड में चल रहे है इस प्रत्युकता में उन्हें मंगोलियाई पहलवान खुलान ने साथ शुरूनी से हराया हला कि वर्ल चैंपेंशिप में विनेश की चुनोती अब भी बरकरार है क्योंकि खुलान फाइनल में पहुच गई है अब सुनते हैं मनरंजन जगत की कुछ पड़ी खबरें कुछ दिनों पहले मल्टिप्लेक्स असोशेशन ने 16 सितंबर को नेशनल सिनेमा डे सिल्ब्रेट करने की घोशना के थी अब स्टेक होल्डर्स की रिक्वेस्ट पर इसे 23 सितंबर को मनाने का फैसला लिया गया है इस दिन देश भर में सिनेमा घरों में आप मात्र 75 रुपे में फिल्म देख सकेंगे जिया खान की मौत सालों से रहस्य से बनी हुई है इसके हाली में एक्ट्रेस की मा राबिया खान को जिया खान सुसाइट केस में बड़ा जटका मिला है बॉम्बे हाई कोड ने जिया सुसाइट केस को दोबारा ओपन करने से इंकार कर दिया है बॉलवूड एक्ट्रेस औरवशी राउतिला ने कुछ दिनों पहले कहा था कि रिशब पन्त ने एक होटल की लॉबी में उनका दस घंटों तक इंतजार किया था जिस पर रिशब ने कहा था कि कुछ लोग पॉपुलरिटी के लिए कितना जूट बोलते हैं इसके बाद अब औरवशी ने रिशब से माफी मांग ली है कहा है I am sorry चोहत्तर में Emmy Awards 2022 की Announcement सुमवार दे रात हुई इनमें Drama Series Succession को Best Drama Award मिला जैंडिया को Euphoria के लिए Best Actress और Squid Game के लिए Lee Jun को Best Actor का Award दिया गया और अब आज की रोचक खबर आज कल यूपी के अंदर बुल्डोजर की छवी अवैर निर्मार को तोडने वाली मशीन के तोर पर बन गई है लेकिन हाले में पडोसी राज MP के कटनी जिले में बुल्डोजर का प्रियोग एक एम्बुलेंस के तोर पर हुआ दरसल यहां एक्सिडेंट के बाद एक यूव गंभी रूप से घायल हो गया था तब लोगों ने एम्बुलेंस को फोन किया लेकिन एम्बुलेंस नहीं पहुची और अन्य कोई सादन भी नहीं मिला अगली बुल्टिन में खबरी के मुखे खबरी चैल पर सुनिये दिन भर की बड़ी खबरी राक आट बजे तो कल फेर होगी मुलाकात क्योंकि हर दिन हर बार लेकर आता हूं मैं आज का अग बार तब तक के लिए नमस्कार